दोस्तों आप सबका स्वागत है और कॉंग्रेस की सेंटरल एलेक्शन अथोर्टी के चेरपसंद शिरी मदूसुन बिस्त्री जी आप से अपनी बात कहेंगे वो चुनाव के मुद्धे पर आपने कॉंग्रेस में तो चुनाव होते देखा है और सुना है किन्तु बाज़पा में चुनाव कब होता है और कब नहीं होता हमें कभी नहीं पता चलता तो ये मैं मानता हूं कि कॉंग्रेस का दूसरे दलों से कोई कंपरिजन नहीं हो सकता लेकिन फिर भी हम अपनी बात करने के लिए पूरी तरह से खुले रूप में आपके बीच में शिरी मदूसुन मिस सभी प्रदिश रिटर्निंग ओफिसर की मीटिंग हुई थी और उसमें तैयारी का जाईजा लिया गया था उसी मीटिंग के अंदर सबको आइडिन्टिटी कार्ड इतने भी हमारे डेलिगेट्स चुने गये हैं जो नो हजार से भी ज्यादा है वो दिये गये थे आइडिन्टिटी कार्ड इस तरह से हमने सब के क्यू वन कोड के साथ में तैयार किये है जो अगली वीश तारिक से पहले सभी स्टेट के अंदर सभी प्रदिश रिटर्निंग ओफिसर उन डेलिगेट को देंगे मैंने फिर से कहा था और उसको दोरा रहा हूँ जिनके कोई कंप्लेंग थी कि अगर हम नॉमिनेशन फाइल करना चाहते हैं और दूसरे स्टेट के हमको दस सपोर्डर चाहिए तो वो हमको कहां से अगर जो नॉमिनेशन वोटर्स लिस्ट हमको नहीं मिलेगा या नहीं देखने मिलेगा तो हम कैसे करेंगे उसका जवाब फिर से कहता हूँ मैं यह आइडेंटिटी कार्ड है जो डेलिगेट होंगे उनको ही पास यह आइडेंटिटी कार्ड होगा आप किसी भी स्टेट के दस लोग जो आप चुनना चाहते हो अपने सपोर्टर के तरह तो उनसे आप फूछ लोगे कि आपके पास में आइडेंटिटी कार्ड है क्या यह अगर जो हां बुलता है तो वो हमारा वोटर है डेलिगेट है और उसकी साइन वैलिड है दूसरा हमने यह भी किया है यहां पर कि 20 तारिक के बाद जो लोग नॉमिनेशन करना चाहते हैं या जो लोग दस सपोर्टर दूसरे स्टेट के अंदर से लेना चाहते हैं अलग-अलग स्टेट से वो हमारा वोटर लिस्ट जो है वो वोटर लिस्ट के अंदर से यहां पर आकर देख सकते हैं और वो वोटर लिस्ट यहां पर होगा एक दूसरा है हमारे जो पियारो है प्रदिस रिटर्डिंग ऑफिसर वो जाके डेलिगेट के मीटिंग बुलाएंगे और उस मीटिंग के अंदर प्रदिश के प्रेशिडेंट और ए इसीच के प्रेशिडेंट उसके ऑथराइजेशन कॉंग्रेश प्रेशिडेंट को देंगे मैं साफ करना चाहता हूँ क्योंके कल sections of people के अंदर थोड़ी misunderstanding हो गई थी जो आज news मुझे पता चला है उसमें कि इस resolution की process से Congress Party के All India Congress Committee के President के चुनाव के उपर कोई असर नहीं है कोई bearing नहीं होगा यह independent process है इस process के अंदर 24 तारिक से 30 तारिक तक यहाँ नामानकन होगा नामानकन के बाद उसकी scrutiny होगे और बाद में विड्रोल का एक period है साथ दिन का वो विड्रोल पीरिड खतम होने के बाद जो भी लोग जिनका नॉमिनेशन वहाँ पर है और जो विड्रोल नहीं होते हैं वो सभी candidate गिने जाएंगे एक से ज़्यादा अगर candidate होंगे तो देश के सभी स्टेट के अंदर प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के ओफिस में वोटिंग होगा अगर एक से ज़्यादा candidate नॉमिनेशन भरते हैं तो यह identity card जो दिये हैं डेलिगेर्स को वोटिंग करने वाले को यह identity card साथ में लेके आना होगा जिसमें उनके photograph नहीं लगे होंगे जैसे यहाँ पर नहीं है और यहाँ पर है तो जिसके में photograph है उसको आधार card लाने की जरूर नहीं है यह card से वोटिंग करेंगे जिनके photo नहीं भेजे और जिनका card तयार हो गया है वो आधार card और यह card साथ में लाके वोटिंग करेंगे मैं फिर से clarify करना चाहता हूँ कि Congress President के election के process के उपर resolution पास करने का कोई भी bearing नहीं है असर नहीं है और incoming जो President है आएंगे जो भी होगा XYZ तो उसको एक सहुलियत होगी यह clarifications मैं आप से करने के लिए आज की यह meeting और आपको बुलाया है अब आपके मैं सवाल invite करता हूँ पहले पास नहीं हो रहा है डेलिगेट की जो meeting होगी उसमें स्टेट के जो President है वो और AICC जो उसके बाद में आने की जो process है उसके लिए है आने वाले जो नए होंगे निर्वाचित उनको लिए जाएगा यहां प्रदेशों से रिजो पास किये जा रहा है यानि की जो नए हजब तुने जाएगे सभी राज अगर उसके पास कि कहा जेते हैं कि आप अपने प्रदेश अध्यक्स या एएएग्स जो डिएट है वो नए अध्यक्स को बाइट है यहां नए जो अध्यक्स होगे उनके उपर उनके उनके यहां जाएग्स यहां लुट्स्ट यहां जाएग्स हज़ प्रविटो किसे देसे सब्सक्राइब, गलकेड रसbn स्थाआ इंग है। अपोजिए लीड़ ए्ट्रीव सिर्ट जूग निया विए बिलेटेश नित्र बिल्टीटीं बसमेड़ एंद़ वर कि विए रस्ट्रीटीन हैं। कि प्रश्टाव को लेकर एक जना एक जना एक जना एक जना एक जना फिर से बोलो जना कि प्रश्टाव पास में कि पात की जना ही आई आ उसके प्रश्टाव को पाद में दाने के वाद तो फिट उनाव नहीं होगा है? नहीं नहीं है जरूरी नहीं है तेज़ लोग अगर जो सम्मति से इकटा होते रोचुनाव नहीं चाहते तो नहीं होगा तेज से बढ़के पचीज सत्ताइस तीज होगे बारा के तो चुना होगा क्योंकि उसके अंदर तीज में से ग्यारा नोमिनेटेड होगे और बारा का इलेक्शन होगा तो बारा से तीर मां अगर जो हुआ चौद मां हुआ पंदर मां हुआ उन्होंने नोमिनेशन फाइल किया और कोई विड्रो नहीं करता है तो इलेक्शन होगा बारा लोगों का वो AICC सेशन के बाद में होगा AICC सेशन पूरी होने के बाद नेक्स डे इलेक्शन होता है यह तैंक यू अज़ दो चीज़ है पहला कि जो आपने सभी राज्यों में जो नौजान BCC डेलिगेट बनाए है कितनी जगों पें चुनाओ करवाया गया है एक सवाल दूसरा सवाल कि जो AICC डेलिगेट चुनने के लिए अधिरित किया जाए लावी अध्यक्श को इसकी ज़रत क्यों पढ़िया जब आप लोग चुन सकता है तो AICC डेलिगेट बना सकते हैं बता रहा हूं बता रहा हूं बता रहा हूं बता रहा हूं बाए एंग लाड़ सभी जगें कॉंसेंसस से हुआ और इसका जवाब मैंने मेरे एक इंटर्वियों के अंदर बहुत रिपीटेडली कहा गया था जो हमेशा है तो कहा है प्रूव करने की प्रोसेस करते थे कि ये चुनाओ जैसे कोई बायास है या दूसरा कोई है उसमें मैंने जवाब दिया था एक जगह मैं आपको वीडियो नहीं बताऊंगा उसके अंदर लेकिन वहाँ पर कॉंसेशन्स नहीं हुआ नहीं हुआ और आप उसका जो वीडियो देखेगे तो आप दंग रह जाओ गया कि जनरल इलेक्शन के अंदर भी जितना इंट्रेस नहीं होता है इतना वहाँ लाइन लगके रोटिंग डाले गया पुलिस का बंदबस किया गया चुना हुआ काउंटिंग हुआ वो सब चीज अंदमान निको वार्ग के अंदर हुई और उसका वीडियो हमारे पास में उन प्रदिश एलेक्शन जो कमिटी है और प्रदिश प्रदिश के जो अध्यक्स है और प्रदिश की जो PCC है वो PCC अपने आपके अंदर सभी हैतु तई करती है उसमें से और रिजूलिशन वो एक लाइन का होता कि भी ऑथोराइज कॉंग्रेस पेसिडेंट इन टू आपको फिर से रिपीटिटली आश्योर करना चाहता हूं इसके अंदर कि ये प्रोसेस पूरी ओपन है ओपन होगी और ओपन रहेगे आप सतरा तारिक को जब इलेक्शन हो तो खुशी से आप अपना जहां भी उसको कवर करना चाहते हो वो आप जरूर से करना झाल लोह हूए हो ताभी करना विट्रू लोह हूए होूए हुऑ जब आपको जए हूए हुख अश्योर को तो बात्वारेवं और चूरोस pressing कम चल चुछ में आपको जची I will answer to them, thanks, no thanks.